तो mehndi का फंक्शन है आज और
ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਰ।
नाउ
ਨਾ ਉਹਦਾ ਕੁਛ ਲੱਗਦਾ।
मैंने mehndi पे जो ड्रेस वेयर करना था ना उसमें गोल्डन एम्ब्रॉयडरी थी।
आपको मैं नेल पॉलिश लगाऊं?
दो तरह के दुपट्टे थे, एक गोल्डन था और एक ग्रीन था। तो और यहाँ गंजू शामुका का जो है वो फूफी के दुपट्टे के साथ डस्टिंग कर रहा है, जो है वो रस्म कर रहे हैं। Mehndi की जो रस्म होती है ना, mehndi का फंक्शन ना मगरिब के फ़ौरन बाद ही रखा था। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो शुरू करते हैं एक और मज़े का इंटरेस्टिंग सा व्लॉग। आज का व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज हम लोग जा रहे हैं शादी पर, और वो भी हमारी कज़न की शादी, मामू की बेटी की शादी है। तो mehndi का फंक्शन है आज और हम लोग बहुत इंजॉय करने वाले हैं। वैसे भी mehndi भी आपको पता है कि बहुत इंजॉय किया जाता है, मज़ा आता है। तो आगे शादी का फंक्शन जो होगा वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इस वास्ते पूरा व्लॉग देखना है क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग है, आप लोगों को मैं साथ साथ लेकर चलूँगी। बाय the way मैंने वही ड्रेस पहना जो मैं पिछले व्लॉग में आप लोगों को दिखा रही थी ना, येलो एंड पिंक, तो अच्छा लग रहा है। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। Mehndi का फंक्शन जो है वो इवनिंग का था, तो इसलिए मैंने सोचा कि कुछ काम जो है वो वाइंड अप कर लूँ। स्पेशली मैंने एक रेसिपी शूट करनी थी, जैसा कि मैंने पोटैटो स्पाइरल की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर दी है और ये उसी दिन मैंने शूट की थी जिस दिन मेरी कज़न की mehndi थी। डे टाइम को यूटिलाइज़ करते हुए ना मैंने सोचा कि पोटैटो स्पाइरल की यही रेसिपी बना लेती हूँ क्योंकि ये इजी है रेसिपी और क्विक भी है, जल्दी से बन जाती है। बाकी जो रेसिपीज़ होती हैं ना, कुछ रेसिपीज़ में काफ़ी टाइम लगता है, टाइम टेकिंग होती हैं। तो बिहाइंड द सीन ये दिखा रही थी। पहले मैंने टू स्टिक्स की मदद से ना ये कोशिश की थी क्योंकि पोटैटो स्पाइरल बनाते हुए स्टिक इसके अंदर लगाना ज़रूरी होता है, तो लेकिन दो स्टिका नहीं गई नखपनी फिर एक सोटी कटनी पई तो एक स्टिक ना ही पोटैटो स्पाइरल बनाए। और जिन्होंने पोटैटो स्पाइरल की वीडियो नहीं देखी, इससे पिछली वीडियो देख लें।
ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਰ।
नाउ
ਨਾ ਉਹਦਾ ਕੁਛ ਲੱਗਦਾ। ਇਧਰ ਤਾਂ ਬੂਥੀ ਕਰੇ ਜ਼ਰਾ, ਹੈਲੋ ਕਰੇ।
हेलो,
मैं और बाबा ना भाई लोगों की तरफ ही गए हुए थे, तो नाश्ता हम लोगों ने ना वहीं इकट्ठे ही करना था। उसके बाद फिर मैं ज़ियान के साथ ना वापस आ गई क्योंकि आकर मैंने तैयारी करनी थी, अपनी चीज़ें निकालनी थी, जो जो वेयर करना था। अभी मैंने ड्रेस भी सिलेक्ट नहीं किया कौन सा ड्रेस पहनना है, जूते, ज्वेलरी, ये सारा कुछ निकालना था। और यहाँ पर मैं जूते देख रही थी, शूज़ देख रही थी, कौन सा पहनूँ कौन सा ना पहनूँ। ड्रेस के लिए तो मैंने माइंड बना लिया था कि कौन सा पहनना है, अब उसके साथ मैंने कहा जूता भी निकाल लूँ। मैंने mehndi पे जो ड्रेस वेयर करना था ना उसमें गोल्डन एम्ब्रॉयडरी थी, तो इसलिए मेरे पास ना दो गोल्डन कलर के शूज़ थे, दो नहीं बल्कि तीन थे, तो उनमें से फिर मैंने एक सिलेक्ट किया कि ये वाला शूज़ जो है वो पहनूंगी। ड्रेस के साथ पहनने के लिए पहले मैंने ये रिंग निकाली गोल्डन कलर की, लेकिन ये तो मेरा सारा ही हाथ लुक गया। फिर मैंने सोचा कि ये वाली पहनूंगी क्योंकि मल्टी कलर है ना, तो mehndi पे इसी तरह के कलर अच्छे लगते हैं पहने हुए। तो फिर मैंने सोचा कि इसको निकाल दूँ और वो वाली पहनूँ। आज मेरा इरादा था बाल खुले छोड़ने का, तो मैंने सोचा कि साथ बड़े बड़े इयर रिंग्स जो होंगे वो अच्छे लगेंगे। देखने में ये छोटे लग रहे हैं लेकिन है काफ़ी बड़े हैं, तो मुझे लगा कि ये ज़्यादा अच्छे हैं, ये गोल वाले ना ये पहनती हूँ, और ये जो दूसरे हैं ना ये ज़्यादा फैंसी लुक में आ रहे थे। मैंने सोचा कि बारात पे वो वेयर कर लूँगी अगर मैंने हिजाब ना किया। और आज मेरा इरादा था कि बाल भी स्ट्रेट करूँगी क्योंकि काफ़ी अरसा हो गया मैंने बाल स्ट्रेट नहीं किए, किसी भी फंक्शन पे भी नहीं किए। बट आज मेरा मूड हो रहा था थोड़ा रेडी होने का, तो मैंने कहा होती हूँ। और यहाँ मैं नेल पेंट लगा रही थी और ज़ियान को मैंने कैमरा पकड़ाया था, मैंने कहा ज़रा अच्छी सी वीडियो बनाना।
मैं खुद ही लगा लूंगी मेरा बेटा।
मैं खुद लगा लूंगा।
तो आ, तो आप अपने खुद लड़के नहीं लगाते?
नहीं, मैं आपको लगाऊंगा।
ऐसे ही मेरे को लगाऊंगा, अपनी अम्मा को लगाई जाके। ना ना, चोरी चोरी किवें फड़न डिया वा। बंद रख दे, रख दे, कूटूंगी मैं, कूटूंगी।
अपना हाथ करें।
क्यों करूं अपना हाथ?
मैं आपको mehndi, आपको मैं
<laughs> आपको mehndi लगाऊंगा।
नहीं, आपको मैं नेल पॉलिश लगाऊं।
कि अज़का भाभी की तरफ जाके रेडी होना। जाएंगे, जूता पकड़ो, मामा की तरफ चलें। रुक जाए, रुक जाए, रुक जाए, मैं ये पकड़ लूँ। ये स्ट्रेटनर भी लेके जाना है।
हाफ मैं रेडी हो गई थी और बाल वगैरह से स्ट्रेट मैंने कर लिए थे, तो बाकी मैंने सोचा कि भाई की तरफ जाकर ही रेडी होंगी। ड्रेस यहाँ पे प्रेस करके रख दिया है, अब ये वाला ड्रेस पहनना है मैंने। और गोल्डन के साथ मुझे समझ नहीं थी आ रही कि कौन सा दुपट्टा लूँ, क्योंकि दो तरह के दुपट्टे थे, एक गोल्डन था और एक ग्रीन था। तो अज़का भाभी कह रही थी ग्रीन वाला लो, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि mehndi का फंक्शन है ना, गोल्डन बस मैच होना चाहिए। इसका, इसकी किनारी जो लगी हुई है ना, साइडों पर जो पट्टी लगी है वो भी गोल्डन की थी, मैच हो गई। बाय the way ये इसके साथ का दुपट्टा नहीं है, इसके साथ का गोल्डन है, लेकिन ये mehndi के हिसाब से ज़्यादा अच्छा लग रहा था, इसलिए मैंने ये वाला दुपट्टा लिया ग्रीन। ड्रेस तो मैंने वेयर कर लिया है और मज़े की बात ये बताती हूँ कि जो मैंने पहले ड्रेस पहना हुआ था ना, इससे पहले घर में आम पहना हुआ था, उसी के साथ का ट्राउज़र नीचे पहन लिया। मैंने सोचा वो कौन सा नज़र आना है, बेशक मैं हील भी पहन लूँगी ना तो मैक्सी इतनी लॉन्ग है कि नीचे जो मर्ज़ी पहन लो वो कौन सा नज़र आना है। वाइट कलर का ट्राउज़र था वही पहने रखा। और यहाँ गंजू शामुका का जो है वो फूफी के दुपट्टे के साथ डस्टिंग कर रहा है। अच्छा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकॉन है उसको लाजमी प्रेस कर लिया करें ताकि जब भी मैं व्लॉग या रेसिपी अपलोड करूँ आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन आए, आप क्लिक करके देख सकें, एंजॉय कर सकें। वैसे ना मैं मैक्सिमम दस मिनट में ना रेडी हो जाती होती हूँ, बस बाल स्ट्रेट किए होना तो बंदा इजीली रेडी हो जाता है, इतना टाइम नहीं लगता मुझे रेडी होने में, मेरी बहुत स्पीड है रेडी होने में। तो फटाफट से मैंने इयर रिंग पाई, बाल ऑलरेडी स्ट्रेट, उसके बाद थोड़ी सी बेस वगैरह लगा के ना जो थोड़ा बहुत मेकअप है वो किया और फिर हम लोग चल पड़े। Mehndi का जो फंक्शन था वो घर पर ही अरेंज किया हुआ था, तो मेरी मुमानी जान ने माशाल्लाह से बहुत अच्छी तैयारी की हुई थी, डेकोरेशन वगैरह जो प्रिपरेशन जो होती है mehndi की you know, वो सारी मामी ने खुद ही की थी और बहुत ज़बरदस्त की हुई थी, वो भी आपको आगे जाकर दिखाती हूँ। और लोकेशन को फॉलो करके हम लोग जा रहे थे और हमारे घर से मामू का घर ना आधे पौने घंटे का डिस्टेंस बनता है। तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं। यहाँ पे मिन्नो जो है वो नीचे बैठी हुई है, कली वगैरह ढूंढ रही है पेंट के कहीं से मिल जाए और खा ले। तो यहाँ पे हमारी ब्राइड माशाल्लाह से माशाल्लाह से बहुत प्यारी लग रही थी और ख़ुद ही मेकअप किया हुआ था, बहुत लाइट सा प्यारा सा मेकअप किया हुआ था। और mehndi भी दिखाती हूँ आपको कि बहुत प्यारी mehndi लगाई हुई थी बैक साइड पे भी। और मुझे पता है आप लोगों ने लाजमी कमेंट्स करने हैं कि आलिया बशर नहीं आई शादी पे, कज़न की शादी पे, छोटे भाई भाभी नहीं आए। तो मैंने सोचा कि मैं आपको एडवांस में ही आंसर दे दूं। एक्चुअली मेरे छोटे भाई के पाँव पे थोड़ी सी चोट लग गई थी।
बाइक का ना सिलेंसर जो होता है ना, आई थिंक वो लगा था, तो बाइक का हाफ नेल जो है वो उतर गया था, तो छोटी सी सर्जरी हुई है, ऑपरेट हुआ है, तो हील होने में ज़ाहिर है टाइम लगता है, तो दस पंद्रह दिन भाई को ना मज़ीद लगेंगे, इसलिए वो ड्राइव नहीं थे कर सकते, इसलिए छोटे भाई भाभी नहीं आए। अगर लाहौर ही होते तो उन्होंने भी लाजमी शादी अटेंड करनी थी, तो ये वजह बनी, ये रीज़न बनी। और आलिया बशर भी कुछ मजबूरियाँ हैं और वो इस वजह से नहीं आई क्योंकि अभी का भी स्कूल है ना, तो उसको अभी रिसेंटली उसका एडमिशन करवाया। और ये जो आप लोग डेकोरेशन वगैरह और चीज़ें देख रहे हैं ना, ये mehndi की मुमानी जान ने खुद ही सारी बनाई हैं। और मुझे तो यकीन नहीं था आ रहा, मैंने कहा शायद रेडीमेड मंगवाई है, सारा कुछ बना बनाया लिया है, तो बाद में पता चला कि ये मुमानी ने खुद बनाई है। तो मैं खुद हैरान हो रही थी कि कितनी ज़बरदस्त चीज़ें उन्होंने बनाई हैं। ये ढोलकियाँ और ये छोटी छोटी चीज़ें, ये सारी उन्होंने ना खुद ही बनाई हैं घर में ना। माशाल्लाह हमारी माएँ भी ना बहुत क्रिएटिव हैं। और यहाँ पे मुमानी और मामू जो है वो रस्म कर रहे हैं, mehndi की जो रस्म होती है ना, ज़ाहिर छोटा सा घर में ही फंक्शन किया था। सारे जो क्लोज़ क्लोज़ जो लाहौर वाले रिलेटिव्स थे वो तो उधर ही मौजूद थे, लेकिन बाकियों ने कुछ जो दूर दूर से जिन्होंने आना था उन्होंने नेक्स्ट डे ही ज़्यादातर मेहमानों ने आना था, लेकिन हम लोग लाहौर से ही थे, हम लोगों ने mehndi का फंक्शन अटेंड किया। तो यहाँ पे मैं अपना फ़्रॉक देख रही थी कि कैसा लग रहा है, लेकिन यहाँ घूमते घुमाते ना मुझे पता ही नहीं चला कि मेरा नीचे से ट्राउज़र भी नज़र आ गया वाइट कलर का, जो मैं चाहती थी कि आप लोगों को बिल्कुल भी नज़र ना आए, क्योंकि मैंने घर वाला ही पहना हुआ था। एक्चुअली इसके साथ ना टाइट है, तो टाइट मैंने कहा मैंने नहीं पहना, मैंने जो पहना है वही पहने रखती हूँ, वो कौन सा नज़र आना है। तो यहाँ पर जब मैं ऊपर उठा रही थी ना, घुमा रही थी, शोखियाँ मार रही थी, तो ट्राउज़र नज़र आ गया। काफ़ी ज़्यादा रिलेटिव्स ने ना खानेवाल से आना था, कुछ सियालकोट से भी आने थे और कुछ इस्लामाबाद से भी, मेरे मामू वहाँ रहते हैं, वहाँ से आना था। हम लोगों ने mehndi का फंक्शन स्टार्ट किया, थोड़ी देर में ही दूल्हा भाई जो हैं उनकी फैमिली भी आ गई थी, तो उन्होंने भी थोड़ी बहुत रस्म की, खाना वगैरह खाया और वो मिठाई वगैरह और जो चीज़ें होती हैं रस्म वगैरह की जो करते हैं तो वो साथ लेकर आए थे। अज़का भाभी ने ये लाइट ब्लू कलर का ड्रेस पहना था, साथ गोल्डन दुपट्टा लिया था। और अज़का भाभी कह रही थी मैं भी ज़रा सा घूम लूँ, मैं मैं कहा ना जी ना जी ना, आप ना ही घूमे। <laughs> ज़ियान और शाम भी साथ लगे हुए थे। Mehndi का फंक्शन ना मगरिब के फ़ौरन बाद ही रखा था, क्योंकि नेक्स्ट डे बारात ही ना, बारात का दोपहर का टाइम था, तो इसलिए mehndi भी उन्होंने कहा कि टाइम से हो जाए। और हम लोग तकरीबन दस साढ़े दस घर वापस आ गए थे mehndi वगैरह का फंक्शन अटेंड करके। और क्योंकि नेक्स्ट डे फिर टाइम से सोना था और सुबह रेडी होकर टाइम से फिर जाना था, बारात थी। और बारात के लिए अभी मैंने ड्रेस भी नहीं था सोचा कि मैंने कौन सा पहना है, क्योंकि मेरी ये बुरी आदत है कि मैंने इन टाइम पे ही चीज़ों की सिलेक्शन करनी होती है कि मैंने ये पहनना है वो पहनना है। कोई भी फंक्शन हो ना तो इन टाइम पे ही मुझे भाजड़ जिसे कहते हैं ना, भाजड़ पे ही होंदी है <laughs> वही हिसाब मेरा है। तो वैसे तो मेरे पास ना बहुत ज़्यादा फैंसी ड्रेसेस हैं, लेकिन मैंने अभी डिसाइड नहीं किया कि कौन सा पहनना चाहिए और कौन सा नहीं। रास्ते में ना भाई कह रहे थे कि आपको ना रॉयल कुल्फ़ी खिलाता हूँ, तो रास्ते में पेट्रोल पंप आता है ना, तो यहाँ से रॉयल कुल्फ़ी मिलती है। ये बहुत मज़े की होती है और हमें तो बहुत पसंद है। रास्ते में कहीं हमें रॉयल कुल्फ़ी नज़र आ जाए ना, हमने लाजमी लेनी होती है। ये हमारे जो दो छोटे बच्चे हैं ना, तो गंजू शामू और मिन्नो कह रही थी मैंने भी खानी है, जामू मुकिया नहीं तो इन्ना चीज़ों का इन्होंने कितना पता। तो यही करते हैं वीडियो का एंड, और नेक्स्ट आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी बारात का व्लॉग। स्टे विद मी, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।